नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं डीपी आज एक नए वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हूँ। जैसा कि हमें मालूम है कि 22 तारीख से शुरू होकर के लगातार 22, 23 और 24 तक ब्रिक्स समिट चलेगा। कहाँ चलेगा? रूस के शहर कजान में। अब वहाँ पर ये सारे नेता इकट्ठे हुए हैं, 22 तारीख को सब पहुँच गए हैं। आज जो सबसे इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट हुआ भारत के लिहाज से वो रहा चाइना के प्राइम मिनिस्टर से भारत के प्राइम मिनिस्टर का मिलना। ये बात तो सही है कि पुतिन से मिलना मोदी जी का एक बहुत फ्रिक्वेंट है, लेकिन चाइना के प्राइम मिनिस्टर से भारत के प्राइम मिनिस्टर का मिलना और हाथ मिलाना एक इम्पॉर्टेंट घटना है। और मोदी जी ने कह दिया था कि जब तक बाउंड्री इश्यू सॉल्व नहीं होगा तब तक मैं जो है चाइना के प्राइम मिनिस्टर से नहीं मिलूंगा। अब कुछ खबरें निकल कर के आ रही हैं कि एलएसी पर जो भी गतिविधियां हैं वो लोग जो है अपना पुराने वाले स्थान पर जाने की तैयारी कर रहे हैं। 2020 से पहले वाली स्थिति जो थी, 2019 में, 2018 में जो स्थिति थी, उसी को बहाल करने पर चाइना और भारत दोनों शामिल हो गए, सहमत हो गए। सवाल यहाँ यही पैदा होता है कि दोनों ही नेता वहाँ पर जो मिले हैं, अभी तो बातें बहुत सारी लीक नहीं हुई हैं, ये आएंगी बातें बाहर आएंगी, पब्लिक डोमेन में भी आएंगी, लेकिन सब धीरे धीरे होगा, तो और भी बातें इस पर और भी उस पर होगा, चर्चा होगा। लेकिन यहाँ जो इस इस समय जो अहम सवाल है वो यही है कि चाइना क्यों पीछे हटा आखिरकार। एलएसी वाले मसले पर भारत के का प्रेशर क्या इतना स्ट्रांग था? लेकिन नहीं, मोदी जी का जैसा नियम है कि बस वेट एंड वॉच वाली थ्योरी, और जब मौका मिलेगा तब हम आपसे बात करेंगे। वो चाहे जहां आप देख लीजिए, पाकिस्तान के केस में इसमें पाकिस्तान पे पे कर रहा है और भारत बात करने को तैयार नहीं है, अभी और मेल्ट किया जा रहा है उसको। आप देख लीजिए मालदीव के केस में, मालदीव का प्राइम मिनिस्टर जो भी प्रेसिडेंट है वो घुटनों के बगल भारत चला आया और सारे साइन करके मुस्कराते हुए, दांत दिखाते हुए फोटो खिंचवा कर गया, मुस्कराते हुए। देखिए बांग्लादेश में भी वेट एंड वॉच की थ्योरी है, नेपाल भी थोड़ा बहुत इधर उधर भकने के बाद में इंडिया के कब्जे में है। चाइना, रही बात श्रीलंका की, श्रीलंका भी थोड़ा बहुत फटफटाएगा, लेकिन अल्टीमेटली भारत के विरोध में बहुत ज़्यादा जा नहीं सकता।
तो मोदी जी इस तरह की राजनीति करते हैं। उन्होंने शांतिपूर्वक वेट एंड वॉच, सहनशीलता, धैर्य के साथ, धैर्य, सहनशीलता नहीं बल्कि हम कहेंगे धैर्य के साथ वेट किया और आज उसका रिजल्ट है सामने कि हम एल पर समझौता कर पा रहे हैं एल डील पर। हालाँकि चाइना की स्थिति बहुत ज़्यादा अपने देश में सही नहीं है, वहाँ पर प्रेस की स्वतंत्रता नहीं है, लेकिन चोरी छुपे जो लोग क्वेश्चन कर रहे हैं या सोशल मीडिया पर कुछ एक्टिविटी कर पा रहे हैं और यहाँ देखा जा पा रहा है, तो वो यही है कुल मिला करके कि आखिरकार चाइना पीछे क्यों हट रहा है। तो आइए हम लोग भी इस बात का तलाश करते हैं कि चाइना आखिरकार पीछे हट क्यों रहा है। तो कई चीज़ें हैं, चाइना की बहुत बड़ी चिंता है। चिंता ये है, चाइना ये जानता है कि न तो यूक्रेन रसिया वार बहुत दिनों तक चलने वाला है और न ही इजराइल का जो अपने गजा के में हमास या हिजबुल्लाह के साथ जो कन्फ्लिक्ट है उसमें बहुत दिनों तक चलने वाला है। इन दोनों ही केसेस में चाइना ने हथियार बेचे हैं और लाभ कमाया। ये सारे कंट्री जानते हैं इस बात को, सब लोग जानते हैं, वर्ल्ड जानता है पूरा, कोई ऐसा नहीं है। लेकिन चाइना को कुछ कर नहीं पा रहा है वर्ल्ड, अमेरिका, बस इतनी बात है। तो वो जानता है कि जब लंबे समय तक वार नहीं चलेगा तो अल्टीमेटली फिर तो ये जितने भी कंट्री हैं अमेरिका वगैरह या वेस्ट कंट्री जो अभी कभी रूस की तरफ देख रहे हैं, कभी जो है इसराइल के लिए ईरान की तरफ देख रहे हैं, ये सब हट जाएंगे और इनकी निगाहें जब हटेंगी तो कहाँ केंद्रित होगी? चाइना के ऊपर। अच्छा, ब्रिक्स का जो समिट, इसको भी आप थोड़ा सा जानिए कि सऊदी अरेबिया को फुल टाइम मेंबरशिप दे दी गई है, इजिप्ट को फुल टाइम मेंबरशिप दे दी गई है, यूएई को दी गई है, ईरान को दी गई है और इथियोपिया को दिया गया है। इसमें से इथियोपिया को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी सबका अपना एक बहुत इंपॉर्टेंस है। सऊदी तेल के केस में, यूएई तेल और तेल प्रोडक्ट, ऑयल प्रोडक्ट्स के केस में, इजिप्ट स्वेज कैनाल वहीं पर है, strategic location, Iran oil plus geo strategic point of view से बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन पर है। तो ये सारी केसेस हैं। इसलिए भी जो है ब्रिक्स का इंपॉर्टेंस और उसमें चाइना को झुकना ही पड़ा। अच्छा, अब जो है सवाल यह है कि अर्थव्यवस्था की अगर हम बात करें तो चाइना ये भी जानता है कि ये सारे कंट्रीज हमारे ऊपर आएंगे तब हम क्या करेंगे, अगर हम भारत से उलझे रहेंगे तो कुछ नहीं कर पाएंगे, इसलिए वो भारत के साथ बॉर्डर सेटल करना चाहता था। अमेरिका ने जैसा कि ताइवान को वरदहस्त रख दिया है कि नहीं ताइवान हमारा है और चाइना कहता है हमारा है, ऐसे स्थिति में अगर चाइना को कहीं ताइवान वाला युद्ध लड़ना पड़ गया और इधर से भारत की भी समस्या रही तो क्या वो झेल पाएगा? नहीं झेल पाएगा। कितना बड़ा कंट्री भी नहीं कर पाएगा।
तो ये है चिंता चाइना की। अर्थव्यवस्था केस में जिसमें लगातार चाइना की अर्थव्यवस्था में एक गिरावट आ रही है, आप लोग देख रहे हो, सुन भी रहे हो, एक्सपोर्ट भी घट रहा है चाइना का, हाँ, और कंपनियाँ बंद हो रही हैं भारत से बाहर जो है वहाँ पर क्या नाम है जो हो रहा है फॉरेन इन्वेस्टमेंट वो घट रहा है, माइनस में जा रहा है। ये सारी रिपोर्ट इस बात को बताती है कि अर्थव्यवस्था में चाइना की अर्थव्यवस्था गड़बड़ हो रही है। हालांकि एक बड़ा पेड़ है, अब इसकी एक आध दो शाखाएं अगर टूट भी रही तो कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं। तो वही चीज़ यहाँ पर भी है कि ताइवान के केस में चूँकि चाइना की अपनी समस्या है तो इसलिए भारत से वो नहीं चाहता है, पंगा नहीं चाहता। सुरक्षित व्यापार मार्ग भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि किसी भी समस्या से निपटने के लिए चाइना के पास अल्टरनेट व्यापार को जारी रखने के लिए अल्टरनेट सी रूट का एक्सेस या एयर रूट का एक्सेस होना चाहिए। लेकिन अगर ये एक्सेस नहीं है तो इसके लिए चाइना परेशान है। हालांकि अब जैसे आप लोग देखते हो बी आर आई का, का जो वो था कॉन्सेप्ट था, फेल हो गया है, बलूचिस्तान में ही फेल हो गया, बी एल ए ने फेल कर दिया है उसको। तो ऐसे कंडीशन में चाइना को फिर नहीं समझ में आ रहा है कि हम क्या करें। हाँ, क्वाड एक संगठन है, आप लोग जानते ही हो, अभी हाल में उसकी मीटिंग भी हुई थी जिसमें इंडिया भी है, ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, हम्म, अमेरिका है, ये सब क्वाड के मेंबर कंट्रीज हैं और ये सभी लोग चाइना को आंख तरेरे हुए हैं, आंख से। इसमें इंडिया ही एक ऐसा कंट्री है जो कि क्वाड के वेपनाइजेशन को रोक रहा है। न अमेरिका के इशारे पर सब लोग तैयार हुए हैं क्वाड का वेपनाइजेशन करने के लिए। तो आप इस पर जरा सा ध्यान रखिए, तो चाइना को इस पर ध्यान रखना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर फंसा रह जाएगा वो चारों तरफ से, क्योंकि उसके भी शत्रुओं की संख्या कम नहीं है। तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं, इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हमारे समझ में थे मैंने उनको डील करने की कोशिश किया। कुछ चीज़ें आप कमेंट में लिख सकते हो। अब मैं अपना वीडियो यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ और थर्ड डे कल होगा, कल कुछ और बातें निकल करके आएंगी। अब हमने यहाँ भारत रूस के संबंधों पर या भारत रूस कैसे मिले जो कि मीडिया में चर्चा है उस पर हम ज़्यादा नहीं डिटेल से जा रहे हैं, क्योंकि हमारे हिसाब से सबसे इम्पोर्टेंट घटना आज की यही है कि भारत और चाइना का हाथ मिलाना और मोदी जी का और सी, शी जिनपिंग का एक साथ खड़े होना, ये दोनों बहुत इम्पोर्टेंट घटना है क्वाड की, ये इसकी सॉरी कहाँ की वो क्या कहते हैं ब्रिक्स टू सम, शिखर सम्मेलन की। तो मैं अपना वीडियो यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। अगर आपको लग रहा है कि मेरा ये वीडियो अच्छा है तो आप इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए हमारे वीडियो को। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।